टीवी में, फिल्मों में हमने देखा है कि एक नई बहू को जब खट्टा खाने का मन करता है तो सभी समझ जाते हैं कि वह प्रेग्नेंट है। तो pregnancy में खट्टा खाना ये एक प्रमुख लक्षण होता है कि एक महिला प्रेग्नेंट है। लेकिन खट्टा खाना चाहिए, नहीं खाना चाहिए, क्या नुकसान होता है? बहुत लोग अपना नुकसान कर बैठते हैं खट्टा खाने के चक्कर में। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका YouTube Mom चैनल में। और pregnancy में खट्टा क्यों बॉडी डिमांड करती है खट्टे की? क्या खट्टा सही है, कितनी मात्रा में सही है, नुकसान क्या होते हैं खट्टा खाने से, कौन सा खट्टा खाना है, किस तरीके से खट्टी चीजें खानी है जो आपको फायदा दे और pregnancy में आपको किसी तरह की परेशानी नहीं उठानी पड़े। खट्टे खाने की क्रेविंग स्पेशली अर्ली pregnancy में पहली तिमाही में महिलाओं में देखी जाती है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए कि बहुत सारी महिलाओं को अर्ली pregnancy में नोजिया और वॉमिटिंग रहता है। नोजिया और वॉमिटिंग रहने की वजह से या तो उनकी बॉडी से इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस बहुत गड़बड़ हो जाता है, वॉमिटिंग ज़्यादा होगी, पानी और सॉल्ट कम हो जाता है, या फिर नॉजिएटेड रहने की वजह से वो ठीक से खाना नहीं खा पाती, तो न्यूट्रिशन लेवल, सोडियम पोटेशियम का लेवल बॉडी में कम हो जाता है। तो ऐसे में बॉडी क्रेव करती है, बॉडी डिमांड करती है सोडियम पोटेशियम की, और जो कि सिट्रस चीज़ों में होता है। तो इस वजह से हमें खट्टा, नमकीन, कुरकुरी चीज़ें खाने का मन करता है। लेकिन कई बार ज़्यादा मात्रा में खट्टा खा लिया, इमली, नींबू आदि, तो ये मिसकैरेज का भी रीज़न बनता है। इसीलिए हमको बहुत सजगता से इसको खाना चाहिए। आज का वीडियो आपको हेल्प करेगा, बताएगा कि किस तरीके से कितनी मात्रा में आपको खट्टी चीज़ें खानी चाहिए और कौन सी खट्टी चीज़ें आपके लिए सेफ है। pregnancy की दूसरी और तीसरी तिमाही में रिलेटिवली खट्टे की क्रेविंग कम देखी गई है, लेकिन जिनको वॉमिटिंग होती है या जिनको वीकनेस है या जिनका डाइट सही नहीं है, उनको खट्टे की क्रेविंग हो सकती है। ऐसे में क्या खट्टा खाएं? घर में जनरली नींबू का अचार होता है, कैरी का अचार होता है, तो जनरली हाथ सीधे हमारा अचार पर जाता है। लेकिन जब भी आप अचार यूज़ करते हैं तो आप एक बार ध्यान दें कि कितना ऑयल है और कितना नमक है। वो ऑयल, वो नमक बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। pregnancy में आपके ब्लड प्रेशर को ट्रिगर कर सकता है। इसलिए अचार खाना एक सही तरीका नहीं है खट्टे की क्रेविंग को पूरा करने के लिए। ऐसे में हम क्या खट्टा खा सकते हैं? इमली में कुछ ऐसे तत्व होते हैं कि अगर ज्यादा मात्रा में इमली आपने खाई तो वो मिसकैरेज का कारण बन सकता है। इसलिए इमली भी कई केसेस में सेफ नहीं मानी जाती है। तो ऐसे में क्या खट्टा खाएं जिससे कि बॉडी की जो नीड है, जो बॉडी सिग्नल्स हमको दे रही है खट्टे की क्रेविंग के रूप में, वो हम पूरा करें, नरिशमेंट दें अपनी बॉडी को और pregnancy को एंजॉय करें। तो ऐसे में आंवला, आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आंवले के स्लाइसेस कर लें आप और उसको नमकीन मसाले के साथ थोड़ा सा फ्राई करके रख दें। तो जब आप भी अपना मील लेते हैं तो साइड से दो तीन फाँक आंवले के रख सकते हैं जो नमकीन चटपटे आपको लगेंगे और क्रेविंग को भी पूरा करेंगे। आंवले को धनिया पत्ता, टमाटर वगैरह के साथ आप चटनी बना सकते हैं और जो लंच डिनर में आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी ऑप्शन होता है। एक या दो चम्मच चटनी पर्याप्त होती है, उससे आपको सटाइटी आती है। आप कैरी की चटनी खा सकते हैं, अगर मौसम है गर्मियों का और कैरी आपको अवेलेबल है तो आप थोड़ी मात्रा में कच्ची कैरी को भी पुदीने के साथ चटनी बनाकर कंज्यूम कर सकते हैं। लेकिन तो भी क्रेविंग नहीं बंद हो रही है और आपको बाकी चीज़ें नहीं मिल रही हैं तो एक संतरा, एक ग्लास मौसमी का रस, एक ग्लास नींबू पानी आप यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रखें, नींबू बहुत खट्टा होता है और ये दांत को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर सकता है, इसलिए नींबू को डायरेक्टली आप मुंह में ना रखें, ना नींबू को चाटें। नींबू से नींबू पानी तैयार करें जिसमें थोड़ा शक्कर हो, थोड़ी नमक हो, जो ओ आर एस का एक रेशियो होता है उस तरीके से आप नींबू पानी तैयार करें और उसको स्ट्रॉ से पिएं ताकि आपके दांतों में प्रॉब्लम ना आए। तो इस तरीके से खट्टे की क्रेविंग को आप मैनेज कर सकती हैं और ये सीख, ये वीडियो आप अपने परिवार में भी शेयर कर सकती हैं। Thanks for watching.